छठ महापर्व उत्तर भारत के सबसे बड़े पर्व में एक है, जो कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से लेकर सप्तमी तक चलता है। यह पर्व सूर्य भगवान और षष्ठी माता को समर्पित है। यह कहना गलत नहीं होगा कि यह पर्व सबसे कठिन त्योहारों में से एक है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें व्रत करने वाले भक्तों को 36 घंटे तक निर्जला व्रत करना पड़ता है, यानी इस दौरान वे पानी तक नहीं पीते। इस व्रत के नियम कानून बहुत कड़े माने जाते हैं, इसलिए यह सबसे कठिन व्रत में गिना जाता है। अगर आपके घर में भी छठ पर्व मनाया जाता है तो आपको इन ज़रूरी बातों को ध्यान से समझ लेना चाहिए। छठ पूजा की शुरुआत 17 नवंबर शुक्रवार से हो रही है। इस दिन नहाए खाए किया जाता है। 18 नवंबर शनिवार को खरना किया जाएगा। वहीं 19 नवंबर रविवार को छठ पूजा की पहली अर्घ यानी संध्या अर्घ दी जाएगी और 20 नवंबर सोमवार को छठ पूजा की दूसरी और आखिरी अर्घ यानी उगते सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। छठ पूजा की पांच जरूरी बातें आपको ध्यान से सुन लेनी चाहिए, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। पहली बात समझ लीजिए निर्जला व्रत के बारे में। छठ पर्व की शुरुआत नहाए खाए से होती है। यह पर्व चार दिनों तक चलता है और खरना के भोजन ग्रहण करने के बाद इसकी शुरुआत होती है। दूसरी बात समझिए किन देवी देवताओं की होती है पूजा इसमें। छठ पूजा में सूर्य देव, उनकी बहन छठी मैया, उनकी पत्नी उषा, प्रत्युषा की पूजा करने की परंपरा मानी गई है। तीसरी बात समझिए छठी मैया आखिर हैं कौन। छठी मैया ब्रह्मा जी की पुत्री हैं। इन्हें षष्ठी माता भी कहा जाता है, जो संतानों की रक्षा करने वाली देवी मानी गई हैं। अब समझ लीजिए चौथी चीज कि डूबते सूर्य को अर्घ आखिर क्यों दिया जाता है। छठ में डूबते और उसके बाद उगते सूरज को अर्घ देने का यह मतलब होता है कि जो डूबा है उसका उदय होना भी निश्चित है। यानी अगर अभी आपकी जो परिस्थितियां हैं वो खराब हैं तो वह अच्छी भी होंगी, बस संयम रखने की जरूरत है। आज अगर रात है तो दिन भी होगा, सूरज उगेगा भी। पांचवी चीज ध्यान से समझ लीजिए, इसका पूरा सार होगा। छठ पूजा में व्रत पारण की विधि क्या होती है। ऐसी मान्यता है कि छठ पूजा में चढ़ाए गए प्रसाद से ही अपना व्रत को खोलना चाहिए। उसके बाद कच्चा दूध पीने की सलाह दी जाती है। हाथ जोड़ के निवेदन है कि इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि लोग इस त्योहार के मायने को जान पाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।